हेलो एवरीवन अगर आप बिगिनर है और आप आईशुडो पैलेट लेना चाहते हैं बट आप कंफ्यूज है कि बिगिनर के लिए कौन सी आईशुडो पैलेट अच्छी रहेगी जो गाइस यह वीडियो में आपको डेटेल हैं समझाने वाले हूँ कि कौन सी आईशुडो पैलेट बिगिनर को लेनी चाहिए है तो यह वीडिया आईट तक जरुद देखियेगा so guys अगर आप beginner हो and आप सिर्फ और सिर्फ client वा करने वाले हो तो आपको लेनी चाहिए nude shades वाली eyeshadow palette so यहाँ पर आप जो देख रहे हैं वो है प्रोश की show stopper palette जिसमें आप shades देख सकते हो कितने प्यारे shades है nude shades है यानि कि बहुत सारे bright shades नहीं है यह सारे shades आप client को कर सकते हो and shimmery भी आप देख सकते हो कितने beautiful है rose gold है, copper है and golden shade है जो आप आपके पास जितने भी clients आते हैं उस सारे client के सारे outfit पे आप कर सकते हो guys यह जो palette है वो है 3500 की अगर आप economy range की कोई palette लेना चाहते हो जिसमें nude shades आते हो और shimmery भी beautiful आती हो so यहाँ पर आप देख सकते हो Jacqueline Hill की eyeshadow palette जिसमें बहुत सारे अलग-अलग colors है nude shades भी है and shimmery shades भी यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही प्यारी है इसकी price है 1500 रुपे and अगर guys आप इससे भी कम price में कोई eyeshadow palette लेना चाहते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो pretty all set और जिसमें सारे shades जो है वो आप देख सकते हो कितने beautiful है सारे shades जो है वो nude है और इसमें shimmery shades भी बहुत ही beautiful है rose gold है copper है golden है dark अगर mature skin आती है तो उसमें भी आप कर सुको वैसा shades है और nude shades है सारे so guys यह है 1000 रुपेज की and अगर आप 1000 के अंदर कोई eyeshadow palette लेना चाहते हो तो यहाँ पर है C2P की professional makeup eyeshadow palette जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही beautiful metallic shade है and nude shades है यह प्यारा सा shade थोड़ा तूट गया है बट यह eyeshadow palette बहुत ही प्यारी है और यह आप ले सकते है 1000 के अंदर प्राइज में यह वीडियो आपको कैसा लगा और ऐसे ही knowledgeable वीडियो के लिए हमारी ID को follow कीजिए thank you so much everyone bye bye